हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने चैनल vatika Singh पे। आज हम सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना की बात करेंगे। इस पाठ्य योजना की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप वहां से लिंक को ओपन करके इस पाठ्य योजना को देख सकते हो। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिए ताकि हम जब भी कोई अपना नया वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी notification, उसकी अपडेट आपको जल्द मिल जाएगी, जिससे कि आप हमारे आने वाले न्यू वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सूक्ष्म शिक्षण माइक्रो टीचिंग लेसन प्लान बनाने के लिए आपको सबसे पहले लिखना होता है सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना। इसको बिल्कुल ही बीचों बीच सेंटर में, बोल्ड में और बहुत सुंदर ढंग से आपको लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हो छात्राध्यापिका का नाम। आप छात्राध्यापिका का जो भी नाम होता है वहाँ पे आप यहाँ पे नाम लिखते हैं। उसके बाद आप लिखते हो कक्षा। आप जिस भी कक्षा के लिए अपना माइक्रो टीचिंग लेसन प्लान बना रहे होते हैं उस कक्षा को आपको कक्षा में मेंशन करना होता है। उसके बाद आप लिखते हैं कौशल। यहाँ पे हमारा कौशल है पुनर्बलन कौशल। उसके बाद आप लिखते हैं दिनांक। जिस भी डेट को आप अपनी सूक्ष्म शिक्षण माइक्रो टीचिंग पाठ्य योजना तैयार करते हैं उस डेट को आपको दिनांक में लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हैं विषय। जिस भी विषय में आप अपने माइक्रो टीचिंग लेसन प्लान बनाते हैं उस विषय को आपको विषय में लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हैं अवधि। माइक्रो टीचिंग लेसन प्लान में जो भी टीचिंग के लिए आपको समय दी जाती है उसी समय को आपको अवधि में लिखना होता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, अवधि में हमने लिखा हुआ है पाँच से सात मिनट। इसका मतलब यह है कि माइक्रो टीचिंग लेसन प्लान में टीचिंग करने के लिए हमें पाँच से सात मिनट ही मिले हैं। उसके बाद आप लिखते हैं उप विषय। अगर आपका उप विषय है तो आप उप विषय लिखेंगे। यहाँ पे हमारा उप विषय है अकाउंट, इसलिए हमने उप विषय में अकाउंट लिखा हुआ है। उसके बाद आप लिखते हैं प्रकरण। यहाँ पे हमारा प्रकरण है बैंक कार्ड। प्रकरण से मैं आपको यह बता दूं कि यह जो प्रकरण होता है यह पाठ का नाम होता है। इसको बिल्कुल ही बीचों बीच सेंटर में, बोल्ड में और बहुत सुंदर ढंग से आपको इसको लिखना होता है। उसके बाद आप चार कॉलम बनाएंगे। पहला कॉलम तो आप बनाते हैं क्रम संख्या का कॉलम, दूसरा कॉलम जो है कि आप बनाते हैं छात्राध्यापिका व्यवहार का कॉलम, तीसरा कॉलम जो है कि आप बनाते हैं विद्यार्थी व्यवहार का कॉलम, चौथा और लास्ट कॉलम जो है कि आप बनाते हैं घटक का कॉलम। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन हमारा छात्रों से है, हमारे खर्च करने के बाद जो पैसे बचते हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो छात्र आंसर देते हैं उसे हम बचत कहते हैं। घटक में लिखते हैं हम वन।
यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन हमारा छात्रों से है, उन बचत किए पैसे को आप कहाँ रखते हैं? तो छात्र आंसर देते हैं, उसे हम अपनी गुल्लक में रखते हैं। घटक में लिखेंगे घटक वन और टू। तीसरा क्वेश्चन हमारा यहाँ पे छात्रों से है, जब यही बचत बड़ा रूप ले लेती है तो उसे कहाँ रखते हैं? तो छात्र आंसर देते हैं, बड़ी बचत को हम बैंक में रखते हैं। घटक में लिखेंगे घटक में दो और थ्री। चौथा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, बैंक जो विभिन्न कार्ड अपने ग्राहकों की सेवा में प्रदान करता है उसे क्या कहते हैं? तो छात्र आंसर देते हैं, उसे बैंक कार्ड कहते हैं। घटक में लिखेंगे थ्री एंड फोर। पांचवा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, कार्ड कितने प्रकार के होते हैं? तो छात्र आंसर देते हैं, कार्ड दो प्रकार के होते हैं, पहला प्रीपेड कार्ड, दूसरा पोस्ट पेड कार्ड। घटक में लिखेंगे फोर। छठा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, प्रीपेड कार्ड को और किन नामों से जाना जाता है? तो छात्र आंसर देते हैं, प्रीपेड कार्ड को एटीएम अथवा डेबिट कार्ड के नाम से जाना जाता है। घटक में लिखेंगे फोर एंड फाइव। पुनर्बलन, उसके बाद हम लिखते हैं पुनर्बलन के घटक। इसमें पहला हम लिखेंगे प्रशंसात्मक शब्दों का प्रयोग। इसका मतलब यह है कि हमने कहा अच्छा, हमने कहा अच्छा, वेरी गुड, ठीक, तो ये हो हो गया हमारा पहला घटक। दूसरा घटक है हमारा विद्यार्थियों के प्रत्युत्तर की पुनरावृत्ति, यानी हमने उनके आंसर को दोहराया। ये हो गया हमारा दूसरा घटक। तीसरा, सकारात्मक अशाब्दिक पुनर्बलन। इसका मतलब यह है, हमने हाँ में सिर सिर मुंडी हिला दी, मुस्कुरा दिया। ये हो गया तीसरा। चौथे में हम लिखेंगे, ये हुआ चौथा, चौथे घटक में हम विद्यार्थियों के प्रत्युत्तर को श्यामपट्ट पर लिखना। इसका मतलब यह है कि आप विद्यार्थियों के उत्तर को श्यामपट्ट पर लिख सकते हैं, यानी उन्होंने गलत उत्तर दिया है तो उस उत्तर को सुधार कर भी आप श्यामपट्ट पर लिख सकते हैं। ये हो गया चौथा घटक। पांचवा घटक लिखेंगे निरुत्साहात्मक शब्दों का प्रयोग। इसका मतलब यह है कि आपको कम ही निरुत्साहात्मक शब्दों का प्रयोग आपको कम ही करना है, लेकिन कभी-कभी कई बार आपको बोलना पड़ता है कि गलत है। ये है पांचवा घटक। छठवें घटक में पुनर्बलन का नकारात्मक अशाब्दिक प्रयोग। इसका मतलब यह है कि आपने ना में सिर हिला दिया। ये हो गया आपका छठा घटक। सातवां घटक है पुनर्बलन का अनुचित प्रयोग। इसका मतलब यह है कि पुनर्बलन का अनुचित प्रयोग यानी कि अच्छा है तो भी आप बुरा कह रहे हैं और बुरा है तो भी आप अच्छा कह रहे हैं। आपको हमारा सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना माइक्रो टीचिंग लेसन प्लान कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। मैंने इस सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप वहां से इस लिंक को डाउनलोड करके माइक्रो टीचिंग सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना को आप देख सकते हैं। अगर पाठ्य योजना में आपको कोई भी दिक्कत होती है, कोई भी प्रॉब्लम होती है या कोई भी क्वेश्चन आपको मुझसे पूछना हो तो आप कमेंट से कमेंट करके मुझसे मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं या आप डायरेक्ट मुझे मेल करके भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं और हम आपके पूछे गए क्वेश्चन के आंसर को देंगे। तो हम आपसे फिर से मिलते हैं अपने ऐसे ही बीएड बीटीसी डीएलएड के रोचक वीडियो के साथ। Thank you so much for watching my video and subscribe my channel.